दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel certain current affairs में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे तीन जून के इम्पोर्टेंट current affairs के बारे में। इससे पहले एक बात और जान लेते हैं, कुछ प्रॉब्लम हो जाने के कारण सर्टेन current affairs का नाम बदलकर अब सर्टेन स्टडी Material हो जाएगा, ठीक है, सर्टेन स्टडी Material हो जाएगा। तो आप लोग जुड़े रहेंगे और जो आप चैनल पर नए हों वो सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। तो इस और current affairs के साथ साथ ही आपको जीके जीएस की क्लासेज भी प्रोवाइड हो जाएंगी, ठीक है। तो अब हम बढ़ते हैं अपने आज के current affairs पर। पहला क्वेश्चन है, प्रत्येक वर्ष विश्व साइकिल दिवस कब मनाया गया है, मनाया जाता है? तो ऑप्शन डी तीन जून, तो ऑप्शन डी इज करेक्ट, ठीक है। अब बात करेंगे साइकिल वर्ल्ड बाइसिकल डे की। तो 2018 में इसे सबसे पहले मनाया गया था और तब से ही इसको मनाया जा रहा है, ठीक है। तो अब हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर टू पर। हाल ही में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ऑप्शन बी अरुण मिश्रा, तो ऑप्शन बी इज करेक्ट, ठीक है। तो ये अरुण मिश्रा सुप्रीम कोर्ट के, ये सुप्रीम कोर्ट के रिटायर थे, ठीक है, रिटायर हैं। अब इन्हें मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष बना दिया गया, ठीक है। तब हम बढ़ते हैं अपने, हाँ, और इससे आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे कि मानव अधिकार दिवस डे कब मनाते हैं, ठीक है। तो अब हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर थर्ड पर। हाल ही में लेटे हुए बुद्ध की भारत की सबसे बड़ी प्रतिमा कहाँ पर स्थापित की गई है? लेटे हुए बुद्ध, ये जो प्रतिमा यानी मूर्ति होता है, ठीक है, तो ये कहाँ पर स्थापित की गई है? ऑप्शन ए बोध गया, तो ऑप्शन ए इज करेक्ट, ठीक है, बोध गया में स्थापित की गई है। तो अब हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फोर पर। घर घर औषधि योजना को किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? तो ऑप्शन बी राजस्थान, तो ऑप्शन बी इज करेक्ट, ठीक है। तो अब इस योजना के बारे में जान लेते हैं। इसे पौधों के, इसे पौधों के संरक्षण के लिए योजना को लागू किया गया, पौधों के संरक्षण के लिए, ठीक है। और राजस्थान सरकार ने राजस्थान के सभी घरों में चार पेड़ों को पहुंचाने की योजना बनाई, ठीक है। कौन-कौन से पेड़ थे वो चार? तो तुलसी, तुलसी, अश्वगंधा, ठीक है, और गिलाए गिलाए और कालमेघ कालमेघ, ठीक है। तो ये चारों पौधे याद रखेंगे, इनका नाम एग्जाम में नाम भी पूछ सकता है, ठीक है। तीन ये घर घर पौधे चारों दिए गए थे संरक्षण के, पौधों के संरक्षण के लिए, ठीक है। तो अब हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फाइव पर। हाल ही में टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज ने किस देश में अपना पहला नवाहार यानी ऑफिस केंद्र खोला है? तो ऑप्शन सी नीदरलैंड। तो ऑप्शन सी इज करेक्ट. जो नीदरलैंड है, नीदरलैंड के एम्स्टर्डम यानी कि जो इसकी कैपिटल होती है एम्स्टर्डम, ठीक है, एम्स्टर्डम में, तो वहाँ पर ऑफिस अपना खोला है, ठीक है। तो अब बात करते हैं टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज की, यानी TCS, Tata consultancy services, ठीक है। तो अब इसकी स्थापना, इसकी स्थापना ये इम्पोर्टेंट है दोस्तों क्वेश्चन, ये कंपनी, ठीक है। अब हम बात करेंगे इसकी स्थापना, तो एक अप्रैल सन उन्नीस सौ अड़सठ में इसकी स्थापना हुई, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसके सीईओ, इसके सीईओ ये chief executive officer Rajesh Gopinathan है, राजेश गोपीनाथन है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन से ऑप्शन, इस क्वेश्चन से ऑप्शन सी याद रखेंगे, ठीक है। तो हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। असम राइफल के डायरेक्टर जनरल कौन बने हैं? तो option number A P Chandran Nair. तो ऑप्शन ए इज करेक्ट. ये असम राइफल के इक्कीसवें नंबर के, इक्कीसवें नंबर के डायरेक्टर जनरल बने हैं, ठीक है। ये इन्हें एक जून, एक जून 2021 को पद ग्रहण किया है इन्होंने, ठीक है। तो अब हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सेवन पर। हाल ही में डब्ल्यू एच ओ का स्पेशल डायरेक्टर जनरल अवार्ड किसे प्राप्त हुआ है? तो ऑप्शन डी डॉक्टर हर्षवर्धन। तो ऑप्शन डी इज करेक्ट. तो स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन को ये अवार्ड प्राप्त हुआ है, ठीक है। अब बात करेंगे डब्ल्यू एच ओ की, तो इसकी स्थापना एक अप्रैल, सॉरी, सात अप्रैल सन उन्नीस सौ अड़तालीस में, ठीक है, एक अप्रैल सन उन्नीस सौ अड़तालीस में हुआ। इसका हेडक्वार्टर जेनेवा स्विट्जरलैंड में है, जेनेवा स्विट्जरलैंड, और इसके अध्यक्ष डॉक्टर हर्षवर्धन है, ठीक है। तो इतना याद रखेंगे। अब हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर एट पर।
Stargazing the player in my life नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो option number C Rahul Dravid. तो ऑप्शन सी इज़ करेक्ट. ठीक है, तो इस क्वेश्चन से राहुल द्रविड़ को याद रखेंगे, ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, फॉर ऑल एग्जाम। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर नाइन पर। हाल ही में किस आईआईटी संस्थान ने तापमान दर्ज करने वाली भारत की पहली स्वदेशी डिवाइस एमबी टैग को विकसित किया है? जो एमबी टैग है इसको याद रखेंगे, ठीक है। तो किसने विकसित किया है? तो आईआईटी रोपड़, ऑप्शन डी। तो ऑप्शन डी इज करेक्ट. ठीक है, तो ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इसे याद रखेंगे। एमबी टैग, ये जो एमबी टैग है इसका शेप, इसका शेप एक यूएसबी के आकार का है, यूएसबी के आकार का है, ठीक है। तो याद रखेंगे कि एग्जाम में अगर आ जाए कि इसका आकार किस टाइप का है तो बताएंगे यूएसबी डिवाइस के आकार का, ठीक है। तो इस क्वेश्चन से आईआईटी रोपड़ याद रखेंगे। अब हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर टेन पर। टेनिस टूर्नामेंट बेलग्रेड ओपन 2021 का खिताब किसने जीता है? तो ऑप्शन नंबर डी नोवाक जोकोविच। तो ऑप्शन डी इज करेक्ट. ठीक है, तो ये अवार्ड का किसने जीता है? तो ऑप्शन डी याद रखेंगे। अब हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर इलेवन पर। हाल ही में एनबीए का sixth man of the year award किसने जीता है? तो ऑप्शन ए जॉर्डन क्लार्कसन। तो option A is correct. NBA जो है ना, इसका फुल फॉर्म, इसका full form national basketball association है, ठीक है, नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन है, याद रखेंगे इसे। तो अब हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर। आज का लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मातृ पितृ दिवस कब मनाया गया है? तो वैश्विक मातृ पितृ दिवस कब मनाया गया है? ऑप्शन ए एक जून। तो ऑप्शन ए इज करेक्ट. ठीक है, अब बात करेंगे इसे सबसे पहले सन 2012 में मनाया गया था और इसे महासभा द्वारा मनाया गया था, ठीक है। और दुनिया इसकी, इसका कि इसे किस लिए मनाया गया? तो दुनिया भर में माता पिताओं को सम्मानित करने के लिए मातृ पितृ दिवस मनाया गया, ठीक है। तो दोस्तों अब मान आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.